सब्सक्राइब नाव और प्रेस्ट बेल आइकिब नेवर मिस अन अपडेट जैश्रमन नारायन आए आज का राशी फ़ल जाने दो हज्यार उन्नेश सत्रह जुलाई के दिन सभी राशियों का फ़ल यानि और मनुस्य की जीमन में उताज शड़ाव होते रहते हैं और समस्या किसी को धन की समस्या है किसी को प्यार की समस्या है किसी को नौकरी की समस्या है किसी को मकान की किसी को शादी की किसी को ब्यपार से जुड़ी हुई कोई ने कोई समस्या है किसी का कहीं धन फसा हुआ है उन नहीं मिल पा रहा है इस तरह की समस्याओं को जानने के लिए अलग अलग जैसे तक्निक तोर तरीका बताए गए हैं हमारे रिशियों ने रिशि मतलब रिशर्चर उन लोगों ने अनुसंधान किया कि भाई यह ऐसे काम कर देने से यह काम हो जाएगा तो यह सब जानने के लिए आप लोगों को क्लिक करके बात करना पड़ेगा और अब आप राशियों के उपर पढ़ने वाले प्रभाव एवन किस राशी का क्या फल होगा यह जाने मेख राशी दिन काफी विबाद आस्पद साबित हो सकता है आपको अपने बरिष्ठों की उपिक्षा का सामना करना पड़ेगा और आपके सोयोगी आपके कम्योरियों को भुनाने और खेल विगारने का काम करेंगे इस सचरण में आपको अपने सहकर्मियों के साथ अपनी योजिजनाव या अपनी महत्वकांच्छा का खुलासा नहीं करना चाहिए यहां तक संभव हो अपनी गोपनियता बरकरार रखें और अपना समय किताबों की कमपनी में बिताएं परिवार की जीवन एंग अमान रहेगा अब ब्रिख राशी वाले नियोजित कार्ज बहुत अधिक परिणाम नहीं दिखाएगा किन्तु परिणाम जो ही हो शकारात्मक होंगे आर्थिक लाव प्राप्त करने के लिए दिन सूभ है यदि आपने किसी को पैसे उधार दिये थे तो यह आपके लिए स अस्थल पर किसी बुजूर्ग महिला के साथ धगड़ा हो सकता है परिवारी के समाजिक संबंध मजबूत होंगे और आप नए दोस्त भी बनाएंगे खराब खान पान के कारण स्वास्ट पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है अब मिथून रासी का जानिये भावनात् समय नहीं है क्योंकि इस अवधी के दोरान आप यो भी निर्ड़े लेंगे उसे पुरा करना मुश्किल होगा आप अपनी मनोदसा और आत्म विश्वास में गिरावट का अनभव कर सकते हैं इस समय अपने साहस को बटोरें और समय का अधिकतम लाब उठाएं आज अपने के लिए परिवारिक सदस्यों का बेवार पहेली बन सकता है समुदाइक और शायदारी के कार्ज सुचारू रूप से आगे बढ़ेंगे और आप अपने बेक्तिगत सिखर पर होंगे आईए अब करक राशी के विशे में जाने करक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा आपकी नोकरी के हालात में सुधार संभव है किन्तु स्वात सम्मिद्धिं परिशानिया रह सकते हैं कार्यस्थर पर सहकर्मियों सो बिरूध हो सकता है बैपारिक यंग ब्यवसाइक संदर्म में बिरूधी परतिष्ठा बिगारने की चेश्टा कर सकते हैं अतह सा रासी वाले आज का रासी फल जाने आपको नौकरी या काम काज से जुड़े कई नए विकल्प मिल सकते हैं हालाकि जल्दबाजी में निर्णे लेने से आपको बचना चाहिए बैपारिक संदर में आपकार्जविष्टार जुन्नाओं को अमले जामा पहनाने के लिए अप अपने प्रिय जनों के साथ थोड़ा ज्यादा समय बिताने की कोशिश करें नाक कान और गले से जुड़े रोगों से बचे मेहनत और लगन से आप आने वाले दिनों में जो चाहें वह हासिल कर सकते हैं आये अब कन्या रासी वाले आज का अपना रासी फल जाने छात्रों क कर सकेंगे परिवारिक जीवन सुचारू रहेगा आप में से कुछ लोग वाहनों से संबंधित बेवसाय और किसी से अत्रिक आय प्राप्त कर सकते हैं नोकरी पेशा जातकों को कार्ज अस्थल पर बहुत अधिक तनाव और दबाव कुछ बेचायन कर सकता है सहयोग्यों के विश्वास प्राप्त कर आपाने वाले दिनों में शुख प्रगत क्यू कर पाएंगे मानसिक तनाव के कारण स्वास्त अस्थिर रह सकता है आराम करने के लिए प्रियाप्त समय लें आइए अब तुला रासी वाले आज का अपना राशी फल जाने तुला राशी आज का दिन आपको धनी और प्रसिद बना सकता है हलाकि यह आपके जिवन शाथी के स्वास्त को भी प्रभावित कर सकता है वेपारिक और वेवसाइक संदर्भ में आप मेहंति और प्रभाशाली वेक्तियों की सहायता से अपने श्थि देकर उचलाव मिल सकता है अब आज बिर्शिक राशी वाले अपना राशी फल जाने आज का दिन भाग दवड़वाला हो सकता है आप सकारात्म कुर्जा से भरपूर होंगे और आपका उत्साह आपको शाहसी अंग बल प्रदान करेगा जिसके फल सरूप आप विवेशाइक इस्थित्यों को अपने पक्च में मौड़ पाएंगे आप अपने साथियों को फायदा पहुंशारे और उनको प्रभावित करने के आउसोनों का प्रौन लाब उठाएंगे आई के नए स्रोत बिक्सित हो सकते है नए शंपर्ख बिक्सित होने की समभावना है आप समाजि नए संपर्क और संचार वेवसाय को एकनवीन दिशा प्रदान कर सकते हैं। आज समय की मांग है कि आप अपना ध्यान वेवारिक मामलों की और मोडें और उन उपाएं को अपनाएं योवीतिय मामलों में आपको दिर्खकालिक सुर्च्छा प्रदान कर सकती है। आप अपने लक्षों को वास्त्विक जिम्यदारियों के प्रकास में स्युकार करते वे प्रिभासित करेंगे। बहुत सारी गत्विधिया संपन्न हो सकती हैं और यात्रा भी लाफदायक होगी। बच्चों और प्रिजनों के साथ बिताया गया समय रिष्टों को मजबूत करेगा। आप अपनी सोच और सपने अपने प्रेमी से साज़ा करेंगे। जिससे आपके प्रेम संबंधों में प्रगारता आएगी। आईए अब मकर राशी वाले आज के दिन का अपना राशी फल जाने। मकर राशी आज आपके लिए समय कठोर हो सकता है और आप कुछ काम पूरा करने में असमर्थ हो सकते हैं। बेवसाईयों को कुछ तरम संबंधी समस्याओं का सामना करना पर सकता है। कुछ बीतिये बाधाएं हो सकती हैं और आपको अपने भुक्तानों को पूरा करने में कठिनाई होगी। आपको अपने घर या कार्याले की मरमत तो रख रखाओं पर खर्श करना पर सकता है। इसके कारण आप बचत अथवा निवेश नहीं कर पाएंगे। मित्र और सुप्चिन तक अपना सहयोग देंगे। अब कुम्भ राशी वाले या तक आज अपने राशी का फल जाने। कुम्भ राशी आप अपने आत्म विश्वास को फिर से हासिल करेंगे। और पूरे समर्पन के साथ काम में यूटेंगे। जो शकारात्मक विकास को जन्म देगा। आप एक से अधिक प्रोजेक्ट में सामिल हो सकते हैं। और समय की कमे भी महसुस कर सकते हैं। विती स्थिती में सुधार होना तय है और आपको आय का एक अत्रिक्ट श्रोत भी मिल सकता है। अधि आप परिच्छा या प्रत्योगता के माध्धम से अपने इस्थिती को सुध्रिण करना चाहते हैं। तो अपना ध्यान और समर्पन नक होएं। आपको अपने जीमन साथी का पूरा साथ मिलेगा। और प्रेम संबंध मजबूत होंगे। अमीन रासी वाले आज का रासी फलप ना जाने। मेन रासी के जातकों के लिए आज का दिन यह मित्रित प्रणामों की ओधी होगी। आप अपने कार्यस्थल पर नई कठिनाईयों का सामना कर सकते हैं। यह समय नई रणनीती और द्रिष्टकून अपनाने और किंद्रित रहने का है। स्रहजोगी और स्रहकर्मी आपकी बात असानी से समझ नहीं पाएंगे। ब्यक्तिकत संबंध मजबूत होंगे और आप जब चाहेंगे तब अपने साथी का पुरा स्रहयोग प्राप्त करेंगे। आप बौधिक और सक्षिक गतिविध्यों के लिए तयार हैंगे अचानक खर्च हो सकता है। तो यह रहा आज के बारह रासी के जातकों का बारह रासियों का आज का फल। विशेश जानकारी के लिए पते एक डिन इसको स्रमड करें। जय श्रीमन।